हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंच फ्राई। दोस्तों, पहले भी मैंने फ्रेंच फ्राई बनाए हैं, लेकिन मेरे फ्रेंच फ्राई क्रिस्पी नहीं बनते थे। लेकिन इस बार मैं बनाऊंगी बिल्कुल क्रिस्पी फ्रेंच फ्राई। उसके लिए आपको आलू ले लेने हैं, जितने भी आपको चाहिए उस हिसाब से ले लीजिए और उन्हें अच्छे से वॉश करके छील लीजिए, फिर वॉश कीजिए, फिर उन्हें काट लीजिए। देखिए इस तरीके से आपको काटने हैं। अगर आपके पास फ्रेंच फ्राई कटर है तो उससे भी आसानी से कट सकते हैं, लेकिन मेरे तरीके से आप काट सकते हैं अगर आपके पास नहीं है। और उन्हें कट करके सीधा पानी में आपको डालना है, वरना आपके जो आलू हैं वे कलर चेंज कर लेंगे, अपना पीले पड़ जाएंगे। इसी वजह से आपको सीधा पानी में डालना है। यहाँ पर आपको फ्रेंच फ्राई मीडियम साइज़ के काट लेने हैं, ना ज़्यादा बारीक ना ज़्यादा मोटे। तो यहाँ पर हमारे फ्रेंच फ्राई कट कर बिल्कुल रेडी हो गए हैं। इन्हें मैंने पानी में डुबो दिया है। तब तक हम चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर मैंने भगोने में पानी रख लिया है, इसमें थोड़ा मैंने नमक डाल लिया है। पानी में उबाल आ जाने के बाद इसमें कटे हुए आलू को डाल देंगे और हमें यहाँ पर आलू आधे सॉफ्ट करने हैं, सिर्फ आधा पकाना है आलू को, आपको पूरा नहीं पकाना है। तो आप ढककर इसे थोड़ी देर पकने दीजिए। अभी हम चेक करते हैं कि हमारे आलू कितने पके हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, अभी इसे तोड़कर देखेंगे एक बार। ये काफ़ी, हाँ, ये सही, बिल्कुल सही पके हैं। इन्हें हम निकाल लेते हैं छलनी में और इन्हें हम सुखा देंगे। सुखाने के बाद मैंने इन्हें एक घंटा फ्रीज़र में रखा है, फ्रीज़र में, ठीक है। आपको फ्रीज़र में एक घंटा रख लेना है, उसके बाद आपको फ्राई करना है। यहाँ पर मैंने तेल गरम कर लिया है। तेल से जब धुआं निकलना स्टार्ट हो जाए, तेज़ गरम तेल लेना है आपको, उसमें फ्रेंच फ्राई डाल दीजिए। तो यहाँ पर हमको फ्रेंच फ्राई सिर्फ आधा ही पकाना है, पूरा नहीं पकाना है, क्योंकि हम दो बार इसे फ्राई करेंगे। ओके, तो यहाँ पर हमारे लगभग आधे पक जाएंगे तो हम इन्हें निकाल लेंगे, ठीक है। यहाँ पर ये देखिए हमारे लगभग आधे पक गए हैं, तो इन्हें हमें निकाल लेना है। निकालने के बाद इन्हें हम किसी कागज़ पर निकाल लेंगे या किसी कपड़े पर, जिससे इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो सब नीचे निकल जाए। ये देखिए इसी प्रकार हमें अपने सारे फ्रेंच फ्राई निकाल लेने हैं, आधे आधे पकाकर। आप यहाँ पर इन्हें दो तीन दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब भी आपका मन करे तब आप इन्हें फ्राई करके खा सकते हैं। तो मैं बनाऊंगी शाम के टाइम, अभी सुबह का टाइम है, मुझे बच्चों को शाम के टाइम देना है। दोस्तों यहाँ पर जो मैंने ऑयल पहले इस्तेमाल किया था वो ही ऑयल मैं अभी ले रही हूँ। तो इसमें हम अपने जो फ्रेंच फ्राई है वो डाल देते हैं, क्योंकि अभी मुझे बच्चों को फ्राई करके देना है, तो इसी वजह से उनकी मांग आ रही थी तो शाम का टाइम है तो मैं शाम के टाइम इन्हें बना रही हूँ। आप चाहें तो आप किसी भी टाइम इन्हें बना सकते हैं, स्टोर करके भी रख सकते हैं एक आध दिन। तो ये देखिए ये कितने क्रिस्पी हुए हैं, ये सच में काफ़ी क्रिस्पी हैं और मुझे इनका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी मज़ा आया बनाने में, क्योंकि मेरे पहले एक दो बार मैंने बनाया था तो वो अच्छे नहीं बने थे। तो यहाँ पर इनका कलर भी काफ़ी अच्छा आया है और मेरे बच्चे भी काफ़ी खुश हुए हैं देखकर इस बार। तो पहले तो बोलते थे कि मम्मी ये आपने क्या बनाया है, ये बिल्कुल एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट हैं, एकदम मतलब सीधे खड़े भी नहीं होते। तो <laughs> उन्हें काफ़ी पसंद आया है। यहाँ पर मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा काला नमक, थोड़ा सफ़ेद नमक और मैंने डाला है इसमें पुदीने का पाउडर। तो पुदीने का पाउडर काफ़ी अच्छा फ्लेवर रहता है तो इसलिए मैंने वो डाला है। आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं और यहाँ हम सॉस के साथ खाएंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हाँ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।